Hello friends, Ankita's food corner में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ आलू बोंडा। इसे आलू गोंडा या batata vada और भी बहुत सारे नामों से ये जाना जाता है हमारे इंडिया के अलग अलग स्टेट्स में, लेकिन स्वाद तो सबका एक ही जैसा होता है, मज़ेदार, बिल्कुल बढ़िया, भले ही तरीका थोड़ा बहुत अलग हो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगेगी देखने के बाद तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए। आप मेरे चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इस बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, आपको मेरे नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। शुरू करते हैं ये मज़ेदार यमी यमी सा स्नैक्स, मुझे तो बहुत पसंद है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अब आलू बोंडा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है चार आलू। आपको कितना बनाना है उसके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने चार आलू लिया है, इसे दस बारह बोंडे आराम से बन जाते हैं। इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे, कुकर को बंद कर देंगे और एक विसल आने तक बिल्कुल लो फ्लेम पर हम पकाएंगे। जैसे ही एक विसल आ जाए आप इसे खुद ब खुद ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। आप इसका विसल मत निकालिए, जब खुद ठंडा हो फिर आप इसे ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं मैंने इसके छिलके उतार दिए हैं आलू के। मसाला बनाने के लिए मैंने लिया है लहसुन, मैंने दस से बारह लिया है, ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। दो इंच अदरक का टुकड़ा और एक बड़ी हरी मिर्च। मिर्च और अदरक लहसुन आप ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी चाहिए, ये मीडियम स्पाइसी के लिए है। अदरक को हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर और इसे डाल देंगे जार में। इन तीनों चीज़ों को हमें पीसना है, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। इन तीजों इन तीनों चीज़ों का हमें खुरदुरा सा पेस्ट बनाना है, यानी कि कोरस। आप देख सकते हैं मैंने बहुत पेस्ट बारीक नहीं बनाया है, ये खुरदुरा सा है, हमें ऐसा ही चाहिए। अब एक गरम कढ़ाई में दो से तीन चम्मच के लगभग तेल डालेंगे। तेल जैसे ही बढ़िया गर्म हो जाए आप उसमें एक चम्मच डाल दीजिए भर के सरसों के दाने, छोटे हो या बड़े हो आप दाने डाल दीजिए। अब इस इसको ढक्कन से थोड़ा ढक दीजिए ताकि आपके फेस पर ना आ जाए। इसमें डाल दीजिए काफ़ी सारा कड़ी लीव्स। उसके बाद इसमें डालिए दो से तीन चुटकी हींग। उसके बाद इसमें आप डाल दीजिए अदरक लहसुन और हरी मिर्च वाली ये पेस्ट। उसके बाद इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी का डालेंगे। ये हाफ स्पून से डाल रही हूँ मैं, इसलिए एक चम्मच भर के डाला है, बट वो हाफ स्पून वाला चम्मच है। इसके बाद इसे आप अच्छी तरह से भून लीजिए। फ्लेम मीडियम रहेगा, हाई मत रखिए, लो मत रखिए, मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा भून लीजिए इसे। इसके बाद इसमें आधा छोटा चम्मच डाल देंगे सॉल्ट। आप ब्लैक सॉल्ट या वाइट सॉल्ट कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें अब हम पोटैटोज़ यानी कि उबले हुए आलू को मैश करके डालेंगे। आप इसी तरह से हाथों से ही तोड़ कर डालिए, हमें बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं बनाना है, थोड़ा कोरस ही रहेगा। आप देख सकते हैं आलू मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में यानी कि इस तरह से क्रश किया है कि ये थोड़ा खुरदुरा सा रहे, इसके छोटे छोटे टुकड़े दिखें। आप देख सकते हैं इसे अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है। हमें इस तरह से बनाना है मसाला।
आलू मसाला को दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेने के बाद फ्लेम ऑफ कर देंगे और लास्ट में डाल देंगे एक छोटा चम्मच चाट मसाला। चाट मसाला आप आधा चम्मच या एक, एक छोटा चम्मच डाल सकते हैं। उसके बाद फाइनली आप इसमें डाल दीजिए ये कटे हुए धनिया के पत्ते, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। गैस का फ्लेम अभी ऑफ है, यानी कि फ्लेम बंद है। और इसे आप इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए और ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। हमारा मसाला रेडी हो चुका है। चलते हैं आगे। जब तक कि आलू मसाला ठंडा हो रहा है हम बना लेते हैं चटनी। चटनी के लिए मैंने धनिया पत्ती लिया एक मुट्ठी, एक टमाटर काट लिया है मैंने, तीन लहसुन की कली, एक हरी मिर्च ये मीडियम तीखी है, और एक आम का अचार। आम के अचार की जगह आप लेमन जूस यूज़ कर सकते हैं या फिर आमचूर यूज़ कर सकते हैं। धनिया पत्ती इसमें डाल देंगे हम, लहसुन की कली भी डाल देंगे, हरी मिर्च और ये टमाटर कटे हुए। आम आम का गुठली हम निकाल के डालेंगे, जो आम का अचार है इसका गुठली निकाल देंगे। जैसा मैंने कहा था आप आमचूर यूज़ कर सकते हैं या इमली यूज़ कर सकते हैं, लेमन जूस यूज़ कर सकते हैं खट्टा करने के लिए। आधा छोटा चम्मच मैं यहाँ नमक डाल रही हूँ। अब ये सब चीज़ों को डालकर हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, बस थोड़ा थोड़ा करके रोक रोक कर पीसेंगे तो इससे चटनी बढ़िया बनती है। अब आप देख सकते हैं चटनी हमारी रेडी हो चुकी है। इसके साथ आलू बोंडा बहुत बढ़िया लगता है। मैं ऐसी ही चटनी बनाती हूँ, आप भी इसे ट्राई कीजिए, बहुत बढ़िया लगेगा। चलते हैं आगे। अब आलू बोंडा के लिए घोल बनाना है तो उसके लिए दो सौ ग्राम बेसन ले लेंगे, कप से एक कप, पीने वाले गिलास से एक गिलास। इसमें डालेंगे हम एक चौथाई चम्मच नमक स्वाद अनुसार और हल्दी डाल देंगे थोड़ा सा कलर आने के लिए आधा छोटा चम्मच, और दो चुटकी हींग इसमें डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद डालना शुरू करेंगे इसमें हम पानी। धीरे धीरे डालेंगे, बहुत ज़्यादा सडनली एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो लम्ब्स यानी कि इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी और अच्छी तरह से घोल बन नहीं पाएगा। इस तरह से आप थोड़ा थोड़ा करके इसे, ये देखिए इस तरह से डालिए तो बैटर अच्छा बनेगा। बैटर हमें गाढ़ा बनाना है, थिक बनाना है। और इस तरह से अगर आप गोल गोल घुमाकर बनाएंगे तो ये काफ़ी स्पंजी बनता है। जो बड़ा का लेयर है ना, आउटर लेयर बेसन वाला, वो काफ़ी जालीदार और स्पंजी बनता है। इसे गोल गोल दो से तीन मिनट तक आप इस तरह से बिल्कुल फेंटिए तो इससे क्या फुला फुला बनेगा, वो फ्लफ़ी बनता है बड़ा। देखिए पानी मैंने इसमें थोड़ा सा और मिलाया है, एक एक चम्मच करके डाल रही हूँ मैं। कैसी कंसिस्टेंसी चाहिए वो आपको मैं दिखाती हूँ अभी चम्मच से गिरा के। ये देखिए ये भी टूट टूट कर गिर रहा है, लगातार फ्लो नहीं हो रहा है, तो हमें ऐसा ही बैटर चाहिए। ये बैटर हमारा रेडी हो चुका है। इसे दो से तीन मिनट हम अच्छी तरह से फेंटेंगे ताकि इसमें एयर बबल्स ट्रैप हो जाए, तो सॉफ्ट बनेगा वड़ा, बिल्कुल जालीदार बनेगा। पानी हमारा आधा ही यूज़ हुआ है, पूरा पानी यूज़ नहीं हुआ। मतलब एक गिलास अगर बेसन लेंगे तो आधा गिलास पानी में हो जाएगा। अब इसमें दो चुटकी डाल देंगे बेकिंग सोडा, मीठा सोडा, खाने वाला सोडा, आप जो भी बोलते हैं। एक चम्मच गरम तेल डालेंगे खाने वाले चम्मच से, जो नॉर्मल छोटा चम्मच होता है उससे एक चम्मच गरम तेल डालेंगे। ये दोनों चीज़ डालने से वड़ा काफ़ी क्रिस्पी बनता है, बहुत बढ़िया लगता है खाने में, तो आप ज़रूर डालिए।
aaloo bonda के लिए घोल तो रेडी हो गया। अब शुरू करते हैं बॉल्स बनाना। जो आलू मसाला हमने रखा था वो ठंडा हो चुका है। अब हम आराम से इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। बॉल्स आप छोटे बनाइए ताकि बड़ा जो है नॉर्मल मीडियम साइज़ का बनेगा। कढ़ाई में तेल ज़्यादा यूज़ नहीं करना पड़ेगा, वरना अगर बड़े बड़े बॉल्स बनाएंगे तो तेल बहुत ज़्यादा डालना पड़ेगा इसे डिप करने के लिए। ये देखिए इस तरह से आप छोटे छोटे इसके बॉल्स बना लीजिए। मैंने यहाँ पर सारे बॉल्स यहाँ बना लिया है, आप देख सकते हैं कितने बॉल्स बने हैं। चार आलू बनाया था उससे तेरह छोटे छोटे बॉल्स बन चुके हैं वड़ा बनाने के लिए, यानी आलू बोंडा के लिए। अब शुरू करते हैं इसे डिप करना। इसे बेसन में इस तरह से घोल में हम डिप कर लेंगे स्पून से। आप स्पून से भी कर सकते हैं या डायरेक्ट आप इसे डालकर हाथ से भी कर सकते हैं। मैं आपको स्पून से एक करके दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से तेल बिल्कुल गर्म है, उसमें मैं डाल रही हूँ। ये देखिए इस तरह से आप हाथों से भी आप डाल सकते हैं। मुझे हाथ से ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है डालना, तो मैं हाथों से ही डाल रही हूँ। ये देखिए इस तरह से हम एक एक करके वड़े डालते जाएंगे। इसमें तेल काफ़ी गर्म है। अब हम इसे धीरे धीरे करके पलट पलट के पलट पलट कर सभी तरफ से इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल डीप फ्राई करना है। लगभग ये फ्राई हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया बना है, एकदम बहुत स्पंजी है, बहुत सॉफ्ट है। मैं आपको तोड़कर भी दिखाऊंगी इसे। ये देखिए ये पहला मैंने निकाल लिया है, अब दूसरा देखते हैं। ये देखिए मैं यहाँ फिर से एक बार स्पून से डाल रही हूँ। अगर आप डालने के बाद तुरंत इस पर ऐसे गर्म तेल डाल देंगे तो वड़े बिल्कुल गोल गोल बनते हैं, लेकिन एक एक पे आपको ध्यान देना पड़ेगा इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हम बाकी के वड़ों को भी इसमें डाल देंगे। यहाँ मैं स्पून से डाल रही हूँ, हाथ से नहीं डाल रही हूँ। ये देखिए ये देखिए ये भी बढ़िया से हो जाता है। और ये जो किनारे गिरता है ना वो उसका पूंछ है, ये भी खाने में बहुत अच्छा लगता है, बहुत क्रिस्पी लगता है। उसे आप फेंकिएगा नहीं, बहुत बढ़िया लगता है खाने में। ये देखिए इस तरह से हम इसके ऊपर तेल डाल डाल के इसे पलट पलट कर बिल्कुल अच्छी तरह से डीप फ्राई कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं ये फ्राई हो चुका है, कितना बढ़िया है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल देंगे। बहुत बढ़िया, देख रहे हैं ना, गोल गोल एकदम तैयार हुआ है। ये देखिए बाकी के वड़े को भी मैंने बना लिए है इसी तरह से। ये देखिए अगर तेल की क्वांटिटी कम हो तो आप वड़ा इसमें कम कम डालिए। मैं यहाँ तीन डालिए। देखिए लास्ट में जो बेसन बच जाता है ना उसका इस तरह से बनाइए। ये मिक्सचर जैसे खाने में बहुत बढ़िया लगता है, बहुत क्रिस्पी और टेस्टी लगता है। चलते हैं आगे, मैं आपको तोड़ कर दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा वड़ा बना है, एकदम सॉफ्ट है और बिल्कुल जालीदार है। मैंने आपको बोला था ना, बिल्कुल देखिए जाली जाली जैसा इसका जो है लेयर में जालीदार दिखता है, बहुत बढ़िया लगता है ये, और स्पंजी लगता है और क्रिस्पी भी होता है बाहर से, बहुत मस्त लगता है फ्रेंड्स खाने में। आप ज़रूर बनाइए इसे, घर का बिल्कुल फ्रेश। ये देखिए चटनी के साथ, सॉस के साथ खाइए। हरी मिर्च आप इस पर डाल दीजिए नमक वाला, और वड़ा खाते समय वो हरी मिर्च को काट काट कर खाइए, बहुत अच्छा लगता है खाने में, बिल्कुल आपका दिन बन जाएगा। फ्रेंड्स आप लोग बनाइएगा ज़रूर, ये बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को। और मेरी और भी वीडियोस को देखने के लिए स्क्रीन पर आ रहे वीडियो को आप क्लिक कर लीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।